Hello friends, हमने last lecture में exercise 15.1 के questions किये थे mean division about mean आज जो हम questions करेंगे, वो करेंगे mean division about median के mean division about median के हमने सिर्फ दो questions किये थे last lecture में उससे आगे हम आप करेंगे, तो question number है 7 इस exercise के first question हमने कर लिये थे 7th में निकालने हैं आपको mean division about the median for the data 7th और 8th, same है mean division about median निकालने हैं आपको 5, 7, 9, 10, 12, 15 यह आपका है X, F है आपका 8, 6, 2, 2, 2, 6 2, 2, 6 तो median कैसे निकालते हैं जब हमारे पास discrete series होते हैं means X or F given होते हैं हम निकालते हैं median के लिए पहले cumulative frequency CF कैसे रहेगी 8 ऐसे लिखेंगे फिर जो next frequency है वो add कर के लिखेंगे 6 प्लस 8, 14, 14 प्लस 2, 16, 16 प्लस 2, 18, 18 प्लस 2, 20, 20 प्लस 6, कितना है 26 आप add करें तो यह sum भी 26 ही आएगा जो last value होती है वो frequency के sum के equal आती है अब हमें निकालें median में हमारे पास N कितना है? 26 कैसे है यह? E1 है और E1 के case में median कैसे निकालते हैं आप 26 का half करें और उससे next term लेने N by 2 प्लस भी करना है N by 2 प्लस 1 अस term डिवाइड बाइ 2 मीज यह होगा आपका 13 और 13 में बनाट गिया 14 13 प्लस 14 टरम डिवाइड बाइ 2 अब 13 टरम कहा पर आएगी? आप को cumulative frequency भी देखनी है आपकी आच टरम से तक को यहाँ पर है 8 से उपर कोई भी आते ही है 8.1 से start कीजिए और up to 14 तक इस cumulative frequency के अंदर आएंगी 13 भी आपकी इसी class में आनी है और 14 भी नहीं प्यानी है आपकी वाइड जो 13 के लिए भी आपकी x 7 है और 14 के लिए भी आपका x 7 है 7 प्लस 7 डिवाइड बाइ 2 कितना है आपका 14 भाइ 2 7 तो मीडेन आपके पास कितना है 7 आया है अब आपको क्या निकालना है x माइनस मीडेन निकालना है मैं इसे बस आप कर रहा हूँ x माइनस मीडेन निकालेंगे निकाली x माइनस मीडेन मीडेन 7 था तो 5 माइनस 7 माइनस 2 आपको सिर्फ पोश्टेटरम लेनी है मोडूलस लेना है 7 माइनस 7 0 9 माइनस 7 2 10 माइनस 7 3 12 माइनस 7 5 15 माइनस 7 8 ओके इसके बाद आपको क्या करना है f के साथ multiply करनी है इसकी x माइनस मेडेन की इन दोनों कुलम्स की multiply करनी है आपको कीजिए 8 इंटू 2 16 6 इंटू 0 0 2 इंटू 2 4 2 इंटू 3 6 2 इंटू 5 10 6 इंटू 8 48 एड़ करें इसे 16 कितना है 6 इंटू 6 16 28 22 64 84 इंटू रहे अब आपको फाइनली क्या निकाला है में इंटू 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 median divided by N 84 divided by 26 इंटू कितना हैगा 3.23 ये था आपका मिन इन ड्यविशन इंटू question number 8 वो भी same इनी steps पे है आप try कीजिए अब है question number 11 Question number 11 है इसमें एक class intervals given है 0 से 10 10 से 20 20 से 30 30 to 40 40 to 50 and 50 to 60 पहले तुम mid values ले लिए जी एक्स 0 10 की mid values 5 10 20 की 15 25, 35, 45 and 55 lower limit और upper limit को add करें divide by 2 Frequency की वन है इसकी अब आपको क्या निकालनी है CF 6, 14 add करते जाहिए इसका सम्भी 50 अब class interval के लिए जो mid निकालते हैं उसका अलग तरिका होता है उसके लिए एक formula होता है उसे निकालेंगे उसके लिए सबसे पहले आपके निकालते है N by 2 N by 2 देखते हैं कहां पे आता है 50 by 2 कहां पे आएगा आपका 25 25 आएगा इस उसमें class में 22 30 में 14 तक values यहां पे हैं आपकी CF के अंदर 14 से बड़ी कहां तर 28 तक सारी values इस class के अंदर आएगी हमारी 25 है 25 मेंज 28 से छोटा है तो इसी class के अंदर आएगा median class क्या है आपकी 20 से 30 यह आपकी median class है median class का मतलब क्या है जो answer आएगा median आएगा आपका वो 20 और 30 के 20 में आएगा median निकालने का formula होता है L प्लस N by 2 माइनस CF divided by F multiply में H क्या क्या है L क्या है lower limit इस median class के lower limit कितनी है 20 N by 2 कितना है हमने उपर रिकाला है 25 CF कितनी है CF हमने इस class के नहीं लेनी है इससे उपर वाले लेनी है 14 frequency इसी class के लेनी है आपको 14 ये चीज़ ध्यान में रखना सारी चीज़ इसी class के आएंगी सिर्फ जो class frequency है cumulative frequency है वो कौन से लेनी है उपर वाले लेनी है जो भी आपकी median class है उससे उपर वाले H कितना है 20 से 30 11 बाइ 14 इंटो 10 से मुल्टिप्ला करेंगे 110 लव भग गिया या है आपका 20.7 sorry 27.85 ओके देखे एक वाले से 27.85 अब हम क्या करेंगे X माइनस median को माइनस करेंगे मतलब 27.85 लिख रहों मैं जान रहेगा आपको तो X में से माइनस कीजिए कितना हैगा 22.85 15 माइनस करेंगे 12 माइनस करेंगे 25 माइनस करेंगे 35 माइनस कीजिए 35 8 7.15 17.15 इसके बाद हमें क्या करना है F की मल्टिप्लाइ करना है X माइनस median से यह आपका था X माइनस median okay multiply करें F की multiply से इसके बाद है 8 की multiply 40 की multiply करेंगे calc से कर लेते हैं इसे while से 2 यह आईगी आपकी 39.9 calculation में थोड़ा टाइम लगेगा 16 मंटिप्लाइ 7.15 this is equal to 114.4 इसे एड़ कर दें 137.1 1 plus 12.8 plus 39.9 plus 114.4 plus 517.1 अब हमें फाइनली क्या निकालना है मिन डैविएशन अबाउट मीडियन सिग्मा एक्स माइनस मीडियन डिवाइड बाइ एन होगा ये आया है आपका सिग्मा एक्स माइनस मीडियन कितना है 517.1 डिवाइड करें से 50 से आंसर आएगा 10.342 ओके नौट कीजिये से इसके बाद है कोईशन नमबर 12 कोईशन नमबर 12 में अब एक चीज़ है मैं यहां से लिखना शुरू कर रहा हूँ Class interval is 16 to 20 21 to 25 and 26 to 30 यहां break हो रहा है Class interval में 16 से 20 20 के बाद 20 है 20 और 21 वाला नहीं लिया हुआ तो यह part भी हमें include करना होता है Class interval में तो हम कैसे करेंगे 20 और 21 के बीच में कितना डिफरेंस है 1 का 1 को half कीजिए कितना है 0.5 तो 0.5 सभी में सभी Classes के अंदर Lower Limits में ऐसे तो माइनस करेंगे 15.5 हो जाएगा और Upper Limit में Add करेंगे Clear है ना आप क्या करें किसी भी Class में Upper Limit और दूसी Next Class का Lower Limit उन दोनों का Difference देख लें यहां एक है 25-26 में भी एक आएगा 30-30 में भी एक आएगा एक का धा ले ले 0.5 0.5 को हर Class में से Lower Class में से तो आपको Lower Class Limit में से माइनस करना है Upper में Add करना है 16 में से माइनस करेंगे 15.5 20 में Add किया 20.5 21 में से माइनस करेंगे तो 20.5 हो जाएगा 25 में Add रहेंगे तो 25.5 और यह एक सिक्वेंस अपने आपी बन जाएगा 25.5 से 30.5 का अधा तक जाना है 25.5 तक 30.5 35.5 35.5 से 40.5 40.5 से 45.5 45.5 से 45.5 और 50.5 से 55.5 अब इसमें हमारी क्लास में कोई भी ब्रेक नहीं है Continuity में है इसलिए हम इसे Continuous Class Interval बोलते हैं ओके 55.5 एक्स लेंगे इन दोनों का Mid तो क्या होगा Add कीजिए 20 बंदर 35 36 36 का Mid 18 5-5 यद करते जाएए 5-5 क्यों Add कर रहा हूँ क्योंकि इसका जो Class Interval है 5 है आप Add करके Half करें तो यहीं आएगा First Class Comment Value ले लीजिए आप उसके बाद जितना Class Interval है वो Add करते में लिखते जाएगे F कितना है आपके पास 5-6 बाद Medium निकालने के लिए Cumulative Frequency चाहिए 5 5 में अब Next पहले Frequency Agitive रखेंगे अब इस Frequency में Next Frequency आद करके लिखते 11 11 में 12 23 37 63 75 91 And it is 100 NB इसका कितना हैगा 100 आप इसे आद कीजिए वहीं होगा जो लास्ट वाली Value आई है Cumulative Frequency की N 100 है में निकालने एक लिए क्या निकालना है आपको कहले N by 2 100 by 2 100 by 2 कितना है आप 50 50 कहा पर आता है Cumulative Frequency में देखे 37 से बड़ा है 63 से चोटा 37 से बड़ी जितने भी Values होंगी हो 63 में आएंगी 37 से बड़ी 63 तक जितने भी आपकी Frequency वह Frequency होंगी 30 के अंदर आने वाली हैं तो 50 भी यहीं पर आएगा तो Median Class क्या होगी आपकी Median Class है आपकी 35.5 से लेके 40.5 तर Median निकाले का Formal लगाई है L प्लस N by 2 2 माइनस C F By F Multiply में H Lower limit कितनी है 35.5 N by 2 कितना है आपका 50 Community Frequency कितनी है जो Glass आपने लिए उस्ते उपर वाली लेनी हैं आपको 37 Frequency कितनी है Frequency इसमे 26 Into में Glass Interval कितना है Difference 55 का है यहाँ पे नहीं है यहाँ पे हमारा Original कितना था 4 था हमने जो Plus माइनस किया उसके विज़े से आपको Class Interval किया हुआ है 5 35.5 15 में से 37 13 by 26 35.5 5 by 2 2.5 Add कीजे Median कितना है आपके पास 38 देखिए देख ले होगा Median आपका 38 है अब उसे आपको क्या करना है X में से Minus करना है Minus कीजे 18 माइनस 38 Minus 20 Positive लेना है आपको Positive Value 23 में से 38 गए 15 28 में से 38 गए 10 33 में से 38 गए 5 38 में से 38 गए 0 5 10 15 ये आपका Minus करकिया है X माइनस क्या माइनस की X माइनस Median अब Multiply करेंगे F की X माइनस Median से Correct ये F है आपका ये X माइनस Median है 500,200,90,120,70,0,60,160,135 अब करें 5 5 Saykehna 5 अब आपकानल्ञ बार्कतिस Finally आपको निकालन आम में अब आभेशन about median sigma f x minus median divide by n यह आपका formula है formula में simply value put करनी है किया values है आपकी कितना समाया यह 735 इस column का divide by n n कितना है 100 100 से divide करेंगे तो आपका 7.35 तो यह था last question exercise 15.1 का 12 question एक दो questions बीच में मैंने छोड़ दिया है वो आप करके देखे बाकी questions जैसे कराएं वैसे ही है थैंक यू